हेलो हिंदी मीडियो में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अरुन कुमार यादो और आज इस वीडियो में हम देखेंगे गनित कक्षा 9 की जो NCRT प्रशनावली है 10.5 इसके प्रशन 9 और 10 का सॉलिसन और इससे पहले की जो वीडियो से हैं उनका लिंक आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा साथ ही साथ आपको यह वीडियो कैसी लग रही है आप मुझे comments में जरूर बताना चलिए शुरूआ करते हैं इस प्रशन की पहले इस प्रशन को अच्छे से समझ लेते हैं ठीक है ना solution तो इसका छोटा सा है बट पहले आप इसको समझो इसमें बोला गया यह दो बिंदूओं B और C पर परतिछेद करते हैं मतलब जहां जहां काट रहे हैं एक बिंदू का नाम B है दूसरे बिंदू का नाम C है ठीक इतना समझ में आ गया इसके बात बोला गया है कि B से जाने वाले दो रेका खंड ABD और PBQ वृतों को AD और PQ पर क्रमसा परतिछे करते हुए खीचे गए हैं मतलब जो यह B बिंदू है इससे दो रेका खंड खीचे गए हैं ठीक है ना एक है ABD जो की वृत को A और D पर मिलता है ठीक है ना और दूसरा है PBQ जो की इस वृत को P पर और इस वृत को Q पर मिलता है वह यहां पर लिखा हुआ है ठीक है इतना आ कौन A.C.P. बराबर है कौन Q.C.D. के A.C.P. देखो कहां पर है A.C.P. मतलब A.C.P. पर जाऊ फिर P.P. निकलो यानि ये वाला जो कौन है ये हमें बराबर सिध करना है Q.C.D. के यानि Q.C.P. जाऊ और फिर D. पर निकलो यानि कि ये वाला कौन ठीक है तो यह हमें सिद्ध करना है ठीक है तो आपको इतना समझ में आ गया कि क्या पूछा गया है क्या बताया गया है अब बात करते हैं सिद्ध करेंगे कैसे तो देखो सबसे पहले हमें दिया है सिद्ध करना यह सब लिखना होते हैं तो मैंने लिख लिया क्या दिया है दो और इसके बाद हमें क्या क्या लिखना आए तो इसको मेंने यहां भातर है अब आपको फुकस करना क्या है आपको सिः करना है यानि कि जैओ सीपी यानि कि यह वाला गौं और आ जाए San Cold rains का 표현 ले जब हम direct बराबर ना सिद्ध कर पाएं तब हमें यह देखने होता है, कि चलो यह direct तो इसके नहीं हो रहा, लेकिन यह क्या किसी और के हो रहा है बराबर direct, तो हाँ, जो यह वाला कॉन है, यह इस कॉन के बराबर है, ठीक है न, यह हमें directly नजर आ रहा है, ठीक है, कि यह वाला कॉन इसके बराबर है, ठीक है, इसको मैं परेरे लिख लेता हूँ, फिर समझाता हूँ क्यूं है, आप मैंसे बहुतों को पता भी होगर, पिछली वीडियो देखिएं तो, तो इसका नाम हो गया, A, C, P, तो हम लिखेंगे कॉन, A, C, P, क्या कारण लिखेंगे यहां पर, तो आप खुर लिख लेना, यहां पर आप लिखना, एक ही वृत खंड में बने कॉन बराबर होते हैं, कैसे पहचानते हैं कि वो एक ही वृत खंड में बने हैं, जिसको नहीं पता समझा देता हूं, मालो यह कोई वृत है, ठीक है, और आपने मालो इसकी कोई जीवा खिच दी, अब नीचे वाला एक वृत खंड हो गया, उपर वाला टुकडा दूसरा वृत खंड हो गया, किसी एक ही वृत खंड में ऐसे कोण बनाओ, जिनकी टांगे यहां और यहां आके मिलें, जैसे मालो मैंने एक कोण बनाया, ये वाला, तो इसकी एक टांग यहां पे जा रही है, दूसरी टांग यहां पे आ रही है, अब मैं कोई और कौण बनाओं जिसकी टांगें यहीं पर आके मिले और वो इसी वृत्खंड में हो जैसे ये वाला तो ये वाला कौण और ये वाला कौण बराबर होंगे इनको हम बोलेंगे एक यही वृत्खंड में बने कौण तो ऐसे ही यहां पर भी देख लो अगर मैं इसको जुआइन कर दूँ तो इसका काम देखो व्रित यह कर रहा है तो नीचे वाला वरित का टुकड़ा एक वृत्खंड हो गया अब जो ये वाला कोण है इसकी एक टांग A पे है एक टांग P पे है और जो ये कोण है इसकी भी एक टांग A पे है मतलब ये A के ही वृत्खन में बने कोण है समझ में आ गया ठीक चलिए अगर आपको ये समझ में आया तो अच्छी बात है इसको बोल देते हैं कि समीकरण एक है यह, ठीक है, समीकरण एक बोलके मैं इसको यहाँ पर छोड़ दे रहा हूँ, इसी तरह से, अब मैं बोल सकता हूँ Q, C, D जो है, ठीक है, कौन Q, C, D, वो बराबर है, कौन Q, B, D के, ठीक है, Q, B, D आपको नजरा रहा होगा, Q से B पे जा कि Q और D पे जाके मिल रही है, इस वाले कौन और इस वाले कौन की, ठीक है, तो मैंने लिखा, कौन Q, C, D, यानि नीचे वाला, बराबर है, कौन Q, B, D के, यानि कि कौन Q, B, D के, यह होगे समीकरण दो, कारण होई है, एक ही वित्खन में बने कौन, ठीक है, इसके अलावा, इसके अलावा, हम बोलेंगे, कि जो कौन A, B, P है, कौन A, B, P, वो बराबर है, कौन Q, B, D के, इसको जरा ध्यान से देखो, यह कैसे कौन है, इनको हम बोलेंगे, यह शीरसा भिमुक कौन है, यह कैसे कौन है, शीरसा भिमुक, ठीक है, मैं किस कौन की बात कर रहा हूँ, मैं क्या रहा हूँ ये वाला कोण इसके बराबर है ठीक है देखो ये एक सीधा रेका खंड है ये भी एक सीधा रेका खंड है ठीक है तो अगर ये सीधे सीधे रेखा खंड हैं तो यह सीर्षा भिमुख कोंड हो जाएंगी फिर से देखो इसी लिए रेखा खंड दिया था यह रेखा खंड है यह रेखा खंड है तो इनके आमने सामने के कोंड बराबर होंगे ना सीर्षा भिमुख कोंड तो एक का नाम है A B P यह रहा दूसरे का नाम है Q, B, D, यह रहा शीशा भिमकोन, ठीक है इसको हम बोल देते हैं समीकरण 3, इसको क्या बोल देते हैं इसको बोल देते हैं समीकरण 3 अब हम बोलेंगे 1, 2, 3 से, देखो सवाल हो गया, मैं लिखूंगा 1 2, 3 से, मतलब समीकरण 1, 2, 3 को देखना है, जरा देखो एक को, अपने को पता है कि जो A, B, P है वो किसके बराबर है, A, B, P बराबर है, A, C, P के, तो मतलब जो यह A, B, P है, इसकी जगाँ A, C, P लिख सकता हूँ यही A, B, P, यहा लिखा हुआ है देख लो, A, B, P, A, B, P तो A, B, P किसके बराबर है, A, C, P के तो A, C, P किसके बराबर है, A, C, P बराबर है अब देखो, अपने को A, C, P किसके बराबर लाना था, Q, C, D के, तो देखो यहाँ पर, जो Q, B, D है जो कि यहाँ लिखा हुआ है, Q, B, D, Q, B, D ये QBD किसके बराबर है QCD के अगर QBD QCD के बराबर है तो इसकी जगा मैं ये लिख सकता हूँ देखो QBD ये रहा इसकी जगा मैं लिख दिया QCD जैसे ये लिखा सिद्ध होगे यही तो हमेशे दिखरना था तो उमीद करता हूँ आपको ये प्रशन समझ में आगे होगा आप देखते हैं अगला प्रशन क्या है आप देखो जो अगला प्रशन है ये भी काफी आसान सा प्रशन है आसानी से सॉल्व हो जाएगा पहले इसको समझ लेते हैं इसमें बोलागे, यदि किसी त्रिबुज की दो भुजाओं को व्यास मान कर वृत खीचे जाएं, तो सिद्ध कीजिए कि इन वृतों का प्रतिछेद बिंदू तीसरी भुजा पारिश्तित है, कहने का मतलब है, समझो अपने पास अगर कोई त्रिबुज है, अब इस त्रिबुज की किनी दो भुजाओं को व्यास मानों और दो अलग-अलग वृत खीचो, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर इसको एक व्यास माना और एक वृत खीच दिया, ठीक है न, ये भुजा जो त्रिबुज की थी, ये वृत के लिए समझो व्यास है, और इस त्रह से इसको मैं व्यास मान के एक दूसरा वृत खीच दूँ, ये रेड वाला, ठीक है, तो जहाँ पर ये दोनों वृत परतिछेद कर रहे हैं, यानि कि ये जो बिंदू है, ये मुझे सिद्ध करना ही कि ये इस त्रिबुज की तीसरी वुजा पायस्तित है, अगर मैं आपको नाम से समझाओं, तो समझो जो त्रिबुज है, उसका नाम है A, B, C, अब आपको ज्यादा समझ में आएगा, जो ये त्रिबुज A, B, C है, इसकी एक वुजा हो गई A, B, तो A, B को व्यास मान के एक वृत खीचा गया, और इसी त्रिबुज की दूसरी वुजा हो गई A, C, इसको व्यास मान के ये लाल वाला वृत मालोगी चागया, दूसरा वृत, अब इन दोनों वृतों ने जहाँ पर एक दूसरे को परतिछेद किया, समझो उस बिंदू को नाम है D, तो हमें ये सिद्ध करना कि जो बिंदू D है, ये इसकी तीसरी भुजा, यानि कि B, C के उपर इस्तित है, कहने का मतलब है, कैसे कर पाएंगे हम देखो, अगर मैं B, D, C को एक रेका खंड दिखा दू, यानि कि B, D, C, A की रेका खंड है, अ इन दोनों को मिला देंगे, A और D को हम मिला देंगे, तो A और D को मैंने मिला दिया, तो सबसे पहले हमें लिखना होता है, हमें क्या दिया है, ठीक है, क्या सिद्ध करना है, क्या रचना करी, तो वो सब मैं लिख लेता हूँ, ताकि आपका टाइम गेशना हो, तो देखो, म वो भुजा BC के उपर इस्तित है, यानि मैं लिख दिया हमें सिद्ध करना है, D, B, C पर इस्तित है, हमने रचना करी थी, A को D से मिलाया था, तो मैंने रचना में लिख दिया, A को D से मिलाया, ठीक, अब सिद्ध करना बहुत आसाना, कैसे, न बोलूँगा, A, B, व्यास है, ठीक, आपको इस पहले विरित में देखना है, इसमें A, B क्या A, B व्यास है, अगर A, B व्यास है, तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हो गया, कि जो कोन है, A, D, B, कोन, A, D, B, वो हो जाएगा 90 degree, क्यों होगा, इसका कारण है, अर्धवरित में बना कौन, समकोन होता है, ठीक है, अर्धवरित में बना कौन, मैं इतना ही लिखके, छोड़ दे रहो, आप चाहो तो इतना ही लिखो, नहीं तो पूरा लिख सकते हो, अर्धिवृत में बना कोंड शमकोंड होता है क्या मतलब हुँ इसका जिसको नहीं सवजना आता समझा देता हूं अगर अपने पास कोई विरित हो और मैं उसका कोई व्यास ले लो यहांपर तो अगर मैं व्यास के दोनों सिरों को किसी एक ही अर्धवृत में मिला दू तो जो कौण बनता है हमेशा वो 90 डिग्री का होता है ठीक है न? इसको हम बोलते हैं अर्धवृत में बना कौण उसके लिए जरूरी है कि जहां पर इसकी टांगे मिल रही है जैसे एक टांग इसकी यहां पर आई दूसरी टांग इस कोण की यहां पर गई यह व्यास के सिरे हो ठीक है न? तो यहां पर भी आप देख सकतो यार वही कहानी तो चल रही है यहां पर A B जो है वो व्यासी तो है ठीक है न? तो अगर A B व्यास है तो मैंने जो यह कोण था पूरा ठीक है इसकी एक टंग देखो व्यास का एक सिरा B है दूसरा A है तो मतलब यह अर्धिवरित में बना कोण है यानि कि यह 90 डिग्री का होगा A, D, B ठीक इसी परकार ठीक है अगला सिधा लिख दो इसी परकार इसी परकार जो कोण है A, D, C वो भी 90 होगा अब इसके जैसा ही वो है तो उसमें सारे स्टेप नहीं करने ठीक है ना भई उसमें भी तो यह व्यास है A, C क्या है व्यास है तो अगर A, C व्यास होगा तो फिर से यह जो कोण है यह अर्धिवरित में बना कोण हो जाएगा क्योंकि देख लो आप यह व्यास का सी राहे A और C ठीक है तो इसी परकार लिद क्या आगे छोड़ दो पूरा कारण नहीं लिखना इसमें तो अगर मैं इसको बोल दू समीकरण 1 इसको बोल दू समीकरण 2 और मैं 1 वाद 2 को जोड़ दू तो मुझे क्या मिलेगा एक वाद 2 को जोड़ने का मतलब है इनका लेफ्ट वाला हिस्सा आपस में जोड़ दो चलो यहां से A, D, B प्लस यहां से A, D, C यह दोनों कोण मिल गए बराबर कितना राइट वाला राइट में जोड़ दो राइट में नभश है, राइट में नभश है नभवे नभश है जोड़ एक साथ C थीक है, तो जैसे ही यहां पर देखो यह जोड़ के साथ C आया इन दोनो को देखो A, D, B कहा है A, D, B, यbearनी यह वाला कौन और A, D, C कहा है यह वाला कौन अगर इन दोनों को जोड़के 180C आ रहा है तो मतलब यार ये तो सीधी रेखा रही होगी ना तभी तो ये रेखी क्यूग में बना रहे है जोड़के 180C आना चाहिए था ठीक है तो हम बोलेंगे इनको अगर 180C आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि B, D, C, 1 रेखा खंड है रेखा खंड क्यूं बोल रहा हम इसको क्यूंकि अगर ये रेखा खंड नहीं होता तो हो सकता है D यहाँ पर आता तो ये ऐसे टेड़ा होके जाता तब रेखा खंड थोड़ी बनता लेकिन क्यूंकि ये कौण जोड़के 180C आ गए दोनों तो मतलब ये बिल्कुल सीधा ही है यानि जो दी है वो इसी के उपर इस्थित है एक तो इसका मतलब क्या इसका मतलब जो डी है दी कि वह हों